उसमें तीन पंखुड़ियाँ होती हैं, तीनों सेनाओं को रिप्रेजेंट करती हैं, आर्मी, नेवी, एयर फोर्स को। और उसके साथ साथ उसके पूर्व की तरफ एक बहुत ही शानदार तरीके से ब्लैक ग्रेनाइट की दीवार बनाई है, बुर्ज बनाया है। शांतमयी जो होटल है रोहतक शहर के बीचों बीच, वहाँ पर एक कारगिल विजय द्वार बनाया गया था ब्लैक ग्रेनाइट के पत्थर से। उन पर उन नौ नौ के नौ जवानों का पूरा जीवन परिचय वहाँ लिखा हुआ था, किस प्रकार से उन्होंने शहादत दी। किसी ने परमवीर चक्र लिया, किसी ने महावीर चक्र लिया, किसी ने वीर चक्र लिया, किसी ने शौर्य चक्र लिया, किसी ने सेना मेडल लिया। उन सब के फोटो वहाँ पर प्रदर्शित हैं पूरे हरियाणा के। कारगिल का जो युद्ध था, जैसे साहब ने बताया कि एक जून से स्टार्ट हुआ और तीन और चार जून को फोर जाट ने एक्शन शुरू कर दिया था। उसमें एक टोली जिसमें मेरे रियल ब्रदर प्रताप सिंह भी थे, वो ऊपर चढ़ते समय घायल भी हुए और बटालियन ने काफ़ी नुकसान भी उठाया। वहाँ पर कई जवान शहीद हुए, कई घायल हुए और वो ऐसा दुर्गम स्थान पर लड़ी गई लड़ाई थी। विश्व का सबसे ऊंचा स्थल था वो, जहाँ पर इतने ऊंचे दुर्गम स्थानों पर आज तक कभी लड़ाई नहीं लड़ी गई। कारगिल है, द्रास है, जो भी मस्को घाटी है, सब जगह पर युद्ध लड़ा गया और लार्ज स्केल पर लड़ा गया। इसमें भारत का भी और साथ साथ पाकिस्तान का भी बहुत जान माल की हानि हुई, क्योंकि एक दुर्गम उस पर चोटियों पर दुश्मन बैठा था और जिसके कारण ऊपर से पत्थर भी मारे तब भी आदमी को मार सकता है, तो वो तो उनके पास तो हथियार थे, तो काफ़ी नुकसान हुआ। हमारे कुल मिला करके भारत के पाँच सौ सत्ताईस जवान देश के काम आए और चौहत्तर जवान हरियाणा के उसमें शहीद हुए, देश के काम आए, और रोहतक ज़िले के नौ जवान शहीद हुए। और उनकी याद में शांतमयी जो होटल है रोहतक शहर के बीचों बीच, वहाँ पर एक कारगिल विजय द्वार बनाया गया था ब्लैक ग्रेनाइट के पत्थर से। उन पर उन नौ नौ के नौ जवानों का पूरा जीवन परिचय वहाँ लिखा हुआ था, किस प्रकार से उन्होंने शहादत दी। तो लगभग आठ साल पहले, नौ साल पहले उस विजय द्वार को वहाँ से हटा दिया गया था और ये कहा गया था कि इस विजय द्वार को हम दूसरी जगह कहीं बहुत अच्छे स्वरूप में बनाएंगे। लेकिन हम पूर्व सैनिकों के बार बार कहने के बाद भी, संघर्ष करने के बाद भी, हमने इसके लिए मुख्यमंत्री जी को भी ज्ञापन दिया, हमने इसके लिए गवर्नर साहब को भी ज्ञापन दिया पीछे जब आए थे वार मेमोरियल के ऊपर। हमने कोई ऐसा अधिकारी या कर्मचारी नहीं छोड़ा। हर डीसी को हमने बताया, नगर निगम ने हटाया था तो निगम कमिश्नर ने पीछे उसके लिए 25 लाख रुपए भी जारी किए थे। इकतीस इकतीस दिसंबर 2022 को उन्होंने जारी किया था पैसा 25 लाख रुपए कि यूनिवर्सिटी के गेट नंबर एक के पास वार वार मेमोरियल के पास में ये विजय द्वार बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया जाएगा। लेकिन आ, क्या कहें, आश्वासनों के अलावा पूर्व सैनिकों को आज तक कुछ नहीं मिला। वो विजय द्वार की सौगात जिसको आज भी वो वीर नारियां और वो वीर वीरों के परिवार याद करते हैं जिनके बेटे इस युद्ध में काम आए, जिनने अपनी शहादत दी, उनकी याद को सरकार बनाए, जितना जल्दी बनाएगी उतना अच्छा रहेगा। क्योंकि इस पूर्व सैनिकों में इस बात को लेकर रोष है कि एक विजय द्वार बना था वो आज तक क्यों नहीं बन रहा है, इसमें कमी कहाँ रह गई है।
तो यूनिवर्सिटी में क्या क्या बना रखा है शहीदों के?
यूनिवर्सिटी में तो बहुत शानदार एक वार मेमोरियल बना है और उसमें तीन पंखुड़ियाँ होती हैं, तीनों सेनाओं को रिप्रेजेंट करती हैं, आर्मी, नेवी, एयर फोर्स को। और उसके साथ साथ उसके पूरब की तरफ एक बहुत ही शानदार तरीके से ब्लैक ग्रेनाइट की दीवार बनाई है, बुर्ज बनाया है, जिसके ऊपर उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर आज तक जिन वीरों ने देश के लिए अपनी शहादत दी है, अपनी जो है बलिदान दिया है, उन सब के नाम उसके ऊपर दर्ज हैं। और जो अंदर हॉल ऑफ फेम है, उस हॉल ऑफ फेम में उन सब वीरों के नाम लिखे हुए हैं, फोटो के फोटो लगे हुए हैं, नाम लिखे हुए हैं, जिन्होंने युद्धों में, विभिन्न युद्धों में वीरता दिखाई। किसी ने परमवीर चक्र लिया, किसी ने महावीर चक्र लिया, किसी ने वीर चक्र लिया, किसी ने शौर्य चक्र लिया, किसी ने सेना मेडल लिया। उन सब के फोटो वहाँ पर प्रदर्शित हैं पूरे हरियाणा के। ये राज्य स्तरीय युद्ध स्मारक है, पूरे हरियाणा के वीरों के फोटो वहाँ लगे हैं और उनका वहाँ पर परिचय दिया है। सामने जब आप हॉल ऑफ फेम में घुसते हैं, घुसते ही सामने हरियाणा का एकमात्र परमवीर चक्र विजेता कर्नल होशियार सिंह दहिया, उनका स्टैचू लगा है। और उनके गांव में भी उनकी याद में एक मेमोरियल बनाया हुआ है, एक स्कूल है, प्राइमरी स्कूल, वो उनके नाम पर है, लेकिन जो गांव में मेमोरियल बना है उसकी हालत बहुत दयनीय है। उसकी टीन की छत है वो टूटी हुई है, उसकी जो मूर्ति है उसका कान टूटा हुआ है, सामने जो कोटेशन लिखी है उनके नाम की, वीरता की, उसकी वो भी दरार खाई हुई है। तो हमारा सरकार से भी अनुरोध रहा है, पहले भी हम डीसी साहब सोनीपत से भी मिले हैं, हमने वहाँ के सांसद जी को पहले जो कौशिक जी होते थे उन्होंने कहा था कि भाई हमारे पास एस्टीमेट बना के लाओ, हम दस लाख रुपए जारी करेंगे, लेकिन किसी ने एस्टीमेट बना के नहीं दिया। हम दो तीन बार जो खरखौदा की जो एसडीएम हैं उससे मिले हैं, जो अपना डीपीडीओ है अपना सोनीपत के राजपाल चहल जी, उनसे मिले हैं। तो हर एक से हमने रिक्वेस्ट की है कि हरियाणा के एकमात्र परमवीर चक्र विजेता की जो समाधि स्थल है उसका जल्दी से जल्दी जीर्णोद्धार किया जाए, शानदार तरीके से बना जाए, ताकि वीरों को सम्मान मिले।
शहीदों के परिवारों को क्या कहना चाहोगे आप?
शहीदों के परिवारों को तो हम कोटि कोटि नमन करते हैं, श्रद्धा से उनके आगे अपना सिर झुकाते हैं और उन शहीदों को भी नमन करते हैं। शहीदों के परिवार वहाँ पर जो याद बनी है उनकी, वहाँ पर आएँ। पच्चीस तारीख को कारगिल विजय दिवस की पूर्व संध्या पर हम प्रतिवर्ष मानसरोवर पार्क में जो युद्ध स्मारक बना है वहाँ पर दीप जला करके, मोमबत्तियाँ जला करके शहीदों को नमन करते हैं और आपके माध्यम से हम उनको वहाँ पर आमंत्रित करते हैं कि वो सब वहाँ पर शाम के सात बजे आएँ। शहीदों की याद में एक पौधा लगाया जाता है और वहाँ पर युद्ध स्मारक पर उनको कैंडल जलाकर हम सम, अपने श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं।
विजय दिवस 26 तारीख को किस तरह से मनाते हैं?
बहुत ही मतलब श्रद्धा के साथ, उस एक विशेष शहीदों के प्रति श्रद्धा होती है। जो यूनिवर्सिटी में युद्ध स्मारक बनाया है वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट लेवल का प्रोग्राम होता है, वहाँ पर हम शहीदों को नमन करते हैं और परिवारों, जो शहीदों के परिवार आते हैं उनको जिले के प्रशासन की तरफ से उनको सम्मानित किया जाता है।
मैं सूबेदार ऑनरेडी कैप्टन जयवीर सिंह जाट रेजिमेंट की चौथी बटालियन से संबंध रखता हूँ। कारगिल की लड़ाई 15 मई से छुटपुट वारदात शुरू हो गई थी। हमारे को पता चला था बटालिक सेक्टर से कुछ चरवान खबर दी थी कि जो ऊपर वाले पोस्ट हैं जहाँ ज़्यादा बर्फ़ है वहाँ पर कुछ वर्दीधारी आदमी हैं। तो वो खबर पूरे ड्यू के जरिए फैलकर हमारी यूनिट में भी आई। हमारी यूनिट का एक अफसर और 22 जवान, हमारा भी एक बजरंग पोस्ट था जो कि बहुत ज़्यादा हाइट पर था और उसको भी नियमानुसार खाली किया गया था क्योंकि सर्दियों में ज़्यादातर ऊंचे पोस्टों को खाली कर देते थे हम।
और गर्मियों में उन्हीं पोस्टों को दोबारा पकड़ लेते रहे। लेकिन पाकिस्तान ने ये साजिश रची कि जो खाली पोस्ट थे उनमें आकर के वो बैठ गए। जब हमारे को खबर लगी कि वर्दीधारी आदमी आके देखे गए हैं, तो सौरभ कालिया और उसके साथ 22 जवान जो है ये पता करने के लिए गए बजरंग पोस्ट की तरफ कि भाई वहाँ पर दुश्मन है या नहीं है। जब ये बजरंग पोस्ट, ये बात है पंद्रह मई की, पंद्रह मई को जो है ना ये पार्टी ये खोजबीन करने के लिए गई थी। जब ये बजरंग पोस्ट के नज़दीक पहुँचे तो वहाँ पर बर्फ़ पड़ी हुई थी और रास्ते बहुत तंग थे, तो तकरीबन एक लाइन में ही जवान रस्से बांध करके चल रहे थे, क्योंकि वहाँ कारावास वगैरह ज़्यादा था तो उससे ही बचना था और दुश्मन से ही बचना था। तो वो जैसे ही नज़दीक पहुँचे हैं तो वहाँ पर उन्होंने फायर खोल दिया। तो कालिया साहब ने जो है ना तीन तरफ अपनी जो है ना टीम को बांट दिया। एक जो है मतलब सात आदमी उसके, छः आदमी उसके साथ रह गए और छः छः आदमी दूसरी तरफ उन्हें सात सात आदमी बांट दिए कि भाई जिधर से भी फायरिंग कम हो रहा हो उसी साइड से इनका जा कर के पता करो और इनको ऊपर फायर डालो। लेकिन वहाँ पर जो है जो कालिया साहब वाली पार्टी थी वो कारावास में फंस गई, जिससे वो ज़्यादा बर्फ़ के अंदर चले गए, तो उनके शरीर ने कुछ समय बाद काम करना बंद कर दिया और जो हथियार थे वो हथियार भी ठंडे हो गए, वो भी काम करना छोड़ गए। तो उन्होंने जो है ना फिर ऊपर से रस्से खींच करके और इनको मतलब एक सहायता के तौर पर अपने पास बुला लिया, अक भाई हम तुम्हारी मदद करेंगे और ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन ये जैसे ही ऊपर उनके कब्जे में गए तो उन्होंने उनको कैप्चर कर लिया और अपने जो है ना रियर के अंदर उनको भेज दिया। जो हमारे बाकी बचे हुए जवान थे उन्होंने वापस आकर के बेस हेडक्वार्टर में ये बात बताई कि वहाँ पर दुश्मन आया हुआ है। ये बात है पंद्रह तारीख की रात की। सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस तक जो है ना ये बात चलती रही, खबरों का आदान प्रदान होता रहा, ठीक है। हाँ, लेकिन कोई भी प्लानिंग जब तक नहीं बनी। फिर इसके बाद में एक जून को जो है ना युद्ध का ऐलान हो गया। एक जून से युद्ध शुरू हुआ और एक जून से युद्ध शुरू हुआ तो हमारी पलटन ने भी जो है आदेश मिला भी बजरंग पोस्ट को कैप्चर करो। लेकिन हम वहाँ पहले से डिप्लॉय थे, तो हमारे चीफ साहब ने बोला हम पहले से डिप्लॉय हैं इधर, हमारे को रिजर्व फोर्स चाहिए, क्योंकि जो पहले से डिप्लॉय वो तो अपने इलाके को कवर कवर करेंगे, वो दूसरे के इलाके को कैसे कवर करेंगे। तो वहाँ पर जो है ना पीछे से कोई बटालियन आई या ना आई, ठीक है ना, एक दो बटालियन आई, लेकिन उन्होंने रास्ता रुस्ता देखा, कुछ जो है ना अटैक किया तो ज़्यादा आदमी जख्मी हो गए, चलने के रास्ते नहीं थे, तो फिर अटैक की प्लानिंग बदलनी पड़ी। आगे हिस्से में जो है ना तीन हिस्सों के अंदर अटैक प्लान बनाएगा कि भाई जो दुर्गम रास्ते हैं रोप के जरिए, कलमी के जरिए ऊपर पड़ो और एक एक जवान जो है ना इनके करीब पहुंचो।
ये बात है सात जुलाई की। सात जुलाई के अंदर जो है ना शाम को अंदर ये प्रैक्टिस, ये मतलब कार्रवाई हमने शुरू की। तो तीन ट्रुप के अंदर जो है ना तीन सरदार और इनके साथ बाईस बाईस जवान। एक पार्टी जो है ना दुश्मन के बिल्कुल सामने थी, जो कि दुश्मन को फायर से दबा रही थी, अब भाई वो दाहिने बाएं ना देख सके। और दो पार्टी, एक पार्टी बाएं से ऊपर चढ़ रही थी पोस्ट के ऊपर और एक पार्टी दाहिने से चढ़ रही थी। इस कार्रवाई को करते करते हमारा जो है ना तकरीबन सुबह के चार बज गए। आल्टिया सेलिंग चल रहा था बेपरवाह ऊपर से, 81 मोटर का भी सेलिंग आ रहा था। और जो दुश्मन के पास छोटे हथियार थे, मीडियम मशीन गन थी, लाइट मशीन गन थी, उनका हथियारों भी बेशुमार चल रहा था। लेकिन जो साइड से ट्रूप चल रहे थे उनको अनुमान नहीं था कि इतने कठिन रास्ते से भी आ जाएंगे। तो उस रास्ते से जब हम उनके नज़दीक पहुँचे और हमने हल्ला बोला तो वो पोस्ट को छोड़ करके जो है भाग पड़े और अपना सामान वहाँ पर उन्होंने छोड़ दिया। फिर भी हम काफ़ी देर तक मतलब उनकी टोह लेते रहे और सुबह दिन निकलने के बाद में हमने उधर तलाशी अभियान चलाया तो वहाँ पर उनका कोई आदमी हमारे को नहीं मिला। सिर्फ जो उनका राशन पानी और किट वगैरह जो भी सामान था वो वहाँ पर पड़ा हुआ था। वहाँ पर जाने का हमने देखा और जो है ना पहले चेकिंग किया, अभी कोई रासायनिक चीज़ तो नहीं बिखेर रखी इधर, कभी भागते भागते वो कोई रासायनिक जो है ना इसके ऊपर पानी फेंक गए हों जो नुकसान कर सकता है। तो वो काफ़ी देखभाल करने के बाद में तकरीबन तकरीबन जो है ना दोपहर से ज़्यादा का टाइम हो गया। उसके बाद में जो है ना पीछे ये बात बताई गई। तो ये युद्ध जो है ना कारगिल का, जब पीछे से हमारे पास अनमेशन भी आया, सपोर्ट भी आई और जो है ना डॉक्टर वगैरह भी आए, सब चीज़ आए, फिर वो पोस्ट हमने दोबारा व्यथित करा अपना और उसके ऊपर कब्जा करके बैठे। तो ये लड़ाई जो है ना एक जून से शुरू हुई थी और 28 जुलाई को ख़त्म हुई थी।
छब्बीस जुलाई।
हाँ, 26 जुलाई को ना, हाँ 26 जुलाई से 28 जुलाई के बीच में ख़त्म हुई थी।
कितने कितने सैनिक शहीद हुए थे जी?
इसमें हमारे जो है ना दो अफसर और 23 जवान शहीद हुए थे, क्योंकि जाट के अंदर हरियाणा, राजस्थान, यूपी तीनों स्टेट हैं, जिसमें हरियाणा के जो है ना चार जवान शहीद हुए थे, चार जाट के अंदर।
अच्छा अच्छा।
हाँ, एक तो जैसे ये रोना के अंदर है रविंदर जो पेट्रोल पंप है, एक जो है वहाँ भीम है जो सोनीपत के अंदर गवाना के पास।
टोटल।
हमारे जो है रोहतक डिस्ट्रिक्ट और झज्जर डिस्ट्रिक्ट के हुए थे नौ जवान शहीद और हरियाणा के हुए थे चौहत्तर जवान शहीद। और टोटल जो है ना कारगिल सेक्टर और बटालिक और दराज के अंदर हुए थे पाँच सौ सत्ताईस आदमी। और हम उनकी यादगार में हमने दराज में भी उनकी वो जो समाधियाँ बनी हुई हैं जो जवान शहीद हुए थे। और यहाँ जो है ना जो जैसे झज्जर का अपना वो विश्राम क्या है सैनिक जिला सैनिक बोर्ड में भी इनके नाम लिखे हुए हैं, यहाँ पर जो है यूनिवर्सिटी में भी इनके नाम लिखे हुए हैं। और 26 तारीख को हम इनकी याद के अंदर मोमबत्ती भी जलाते हैं और इनको याद भी करते हैं और छोटे-छोटे प्रोग्राम भी करते हैं और लोगों को इनकी वीरता के बारे में बताते भी हैं ताकि आने वाली पीढ़ियाँ इनसे सबक लें और ये जो है ना महसूस करें कि राष्ट्र से बढ़कर अपने लिए कुछ नहीं।